हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रांशल, सभी का स्वागत करता हूं CryptoVel के बिल्कुल फ्रेश वीडियो के अंदर। तो दोस्तों आप सभी के सामने फिर से हाजिर हूं लेकर यहाँ पे bitcoin की सारी की सारी ताजा अपडेट। आज भी दोस्तों हम लोग करेंगे टेक्निकल एनालिसिस को, साथ ही यहाँ पे देखने वाले ढेर सारे crypto न्यूज़ को जो कि आप लोगों के लिए यहाँ पे काम की हो सकती है। तो वीडियो को शुरू से पूरा जरूर देखिएगा। बाकी दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सबको रिमाइंड कराना चाहूँगा कि दोस्तों अगर अभी तक आपने टेक्निकल एनालिसिस के कोर्स में एनरोल नहीं करा या फिर आप यहाँ पे सिग्नल ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं तो इसकी अधिक जानकारी आप डायरेक्टली मुझसे ले सकते हैं मेरी इस mail I D pixel snapshot at the Gmail dot com के ऊपर, या फिर आप डायरेक्टली मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरी इस Telegram I D at the rate CryptoVel के ऊपर। इन दोनों के अलावा मेरा कोई और एड्रेस यहाँ पे नहीं है। सो फाइनली दोस्तों मैं आ चुका हूँ bitcoin के चार्ट के ऊपर। यह है दोस्तों bitcoin bitmex का चार्ट जो कि हम हमेशा से लेते हैं। एंड जैसे कि मैंने कल आपको कहा था कि अगर यहाँ पे हमें डेली क्लोजिंग अच्छी खासी मिलती है और उसकी जो वॉल्यूम है वो भी हमें सफिशियंट मिलती है तो ये एक सही साइड मूव होगा जो कि bitcoin की प्राइसेस को और ज़्यादा हाई यहाँ पे कर सकता है। तो अगर वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम हमें बहुत ज़्यादा शानदार देखने को मिली है। इवन that जो क्लोजिंग है वो भी बहुत ज़्यादा सरप्राइजिंगली अगर बात करी जाए तो करीबन करीबन हम लोगों को जो टोटल प्राइस का मोमेंटम है वो two thousand twenty nine eight का, और अगर क्लोजिंग की बात करें तो लगभग two one one seven dollar का यहाँ पे देखने को मिला है। और उसके बाद से भी बात की जाए तो जो मार्केट है वो और ज़्यादा पंप हो गए, लगभग लगभग 23,800 को टेस्ट कर चुका है, जिसके बारे में मैंने आपको कल बताया था कि अगर आप इस वाले पूरे एरिया की हाइट को आप यहाँ से नाप लेते हो, चाहे आप यहाँ से ले लो या यहाँ से ले लो, एक ही बात है इसको, और यहाँ से अगर आप इसके ब्रेकआउट पॉइंट से देखते हो तो करीबन करीबन टारगेट 23,300 के आसपास का है। और ऑब्वियसली आज आप देख सकते हो कि जो मार्केट है उसने हमारा जो टारगेट है वो कंप्लीट यहाँ पे कर लिया है। अब इसके बाद क्वेश्चन आता है कि आखिरकार bitcoin में क्या, अब bitcoin में कुछ भी नहीं है, क्योंकि पहले तो हम पिछला देख लेते थे कि चलो उसके थ्रू यहाँ यहाँ तक मार्केट जा सकता है, लेकिन अब bitcoin में क्या होगा कैसे होगा अब ये हमें पता करना है। तो मेनली अब अगर हम बात करें तो bitcoin क्या ऊपर पूरा के पूरा खुला आसमान हो गया है। अब यहाँ से जो प्राइसेस हैं वो करेंगे रियल शूट, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मार्केट सीधा की सीधा पंप हो जाएगा। इसका मतलब ये है कि मार्केट थोड़ा करेक्शन ले लेके चलेगा। हो सकता है वो करेक्शन बड़े हों, हो सकता है वो करेक्शन छोटे हों, लेकिन आपको करेक्शन देखने को डेफिनेटली यहाँ पे मिलने वाले हैं। तो फिलहाल मैं यहाँ पे बात करते हैं कि bitcoin के लिए एक अगला टारगेट क्या हो सकता है जो हम एज्यूम लगा सकते हैं। तो मे बी मेरे हिसाब से जो bitcoin अपना एक नेक्स्ट टारगेट यहाँ पे हिट कर सकता है वो है दोस्तों यहाँ पे थर्टी थाउजेंड डॉलर। यस, सुनने में थोड़ा सा अजीब लग सकता है कि इतना प्राइस पंप हुआ है और यहाँ पर, बट मैं ये नहीं कह रहा कि ये सिर्फ एक ही कैंडल में पहुंच जाएगा। मैं ये कह रहा हूँ कि इसका अगला टारगेट जो है वो थर्टी थाउजेंड के आसपास यहाँ पे होगा, एंड उसके बाद जो अगला टारगेट है वो हमारे पास है फोर्टी सेवन थाउजेंड डॉलर के आसपास। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और अभी के हिसाब से अगर बात करी जाए तो हमें जो मेजोरिटी सपोर्ट यहाँ पे देखने को मिल रहा है वो दोस्तों यहाँ पे बन चुका है हमारा ट्वेंटी के का लेवल, यानी कि ये एक ऐसा लेवल बन चुका है कि अगर इसके ऊपर मार्केट आपका सस्टेन करता है तो ये मानिए कि थर्टी थाउजेंड से फोर्टी सेवन थाउजेंड डॉलर आराम से यहाँ पे मार्केट देखने को मिल सकता है। मे बी शायद थर्टी थाउजेंड हम इस मंथ के एंड होने से पहले पहले टच कर लें, एंड के आसपास टच कर लें, एंड फोर्टी सेवन थाउजेंड डॉलर हमें क्वार्टर वन या क्वार्टर टू ट्वेंटी ट्वेंटी वन के टच होता हुआ यहाँ पे मिल सकता है। तो फिलहाल मैं अभी के लिए यही यहाँ पे प्रेडिक्शंस हैं। एंड यस, ये वाली कैंडल क्लोज होने में तीन दिन का टाइम बाकी है, तो जो वीकली कैंडल है वो क्लोज होगी तो हमें और ज़्यादा क्लियर आइडिया मिल जाएगा। एंड अगर अभी फोर आवर के हिसाब से बात करते हैं तो फोर आवर में स्टिल जो मार्केट है वो पंप हो रहा है, लेकिन मैं यही कहूँगा थोड़ा सा आप कॉशियस हो जाओ, क्योंकि नई एंट्री यहाँ पे लेने से कोई भी सेंस नहीं बनता है। बहुत ऊपर मार्केट है, क्योंकि मार्केट अगर यहाँ से करेक्शन वापस लेता है तो मार्केट करीबन करीबन फोर्टीन परसेंट का डंप वापस से ले सकता है, यानी कि करीबन करीबन बीस हज़ार का जो लेवल है इस पे मार्केट वापस यहाँ पे आ सकता है। अब जरूरी नहीं कि पूरा बीस हज़ार पे आए, यहाँ पे जो भी आगे डेटा आएगा उसके अकॉर्डिंग हमें और ज़्यादा चीज़ें चेंज करनी होंगी। लेकिन अगर हम एक छोटा सा एजम्पशन भी ले लेते हैं कि चलो यहाँ से मार्केट यहाँ तक गया था तो कम से कम मार्केट 20,800 के आसपास तक यहाँ पे हमें मिल सकता है। लेकिन उसकी कंडीशन ये कि मार्केट ऐसे और ज़्यादा पंप ना करे, और अगर ये पंप करता है तो स्टिल हम लोगों को लॉन्ग के ट्रेड में ही रहना होगा, पर कोई भी नई एंट्री इस टाइम पे लेना समझदारी वाला डिसीजन नहीं होगा। तो आप उसको यहाँ पे थोड़ा सा देख सकते हो। मैं यहाँ पे वेट करूँगा डिप का। हाँ, अगर कुछ सर्कमस्टेंस ऐसे हो जाए कि मार्केट चेंज हो जाए या फिर मार्केट के अंदर हम लोगों को यहाँ पर एक ट्रायंगल देखने को मिल जाए लगभग इस तरीके का, जो कि कंसोलिडेशन है, देन फिर जो एंट्री है वो लेना सही रहेगा, क्योंकि फिर वो ट्रायंगल वापस से ऊपर के डायरेक्शन में ही जाने की कोशिश करेगा। तो यहाँ पे आप थोड़ा सा देख सकते हैं एंड पूरा के पूरा ऊपर खुला हुआ है, तो हमें थोड़ा सा वेट करना होगा कि थोड़ा सा डेटा आ जाए, उसके अकॉर्डिंग हम आगे चीज़ें यहाँ पे डिसाइड कर सकें। बाकी अगर हम लोग ई एम ए रिबन की बात करते हैं तो यहाँ पर अगर आप देखें तो ई एम ए रिबन बहुत ज़्यादा दूर है, और इस तरीके का जो एक मोमेंटम हमने देखा है वो करीबन करीबन हमने यहाँ पे एक बार लास्ट टाइम देखा था, जो कि तेरह सौ के आस, सॉरी थर्टीन थाउजेंड डॉलर के आसपास था, जहाँ पे प्राइस एकदम स्ट्रेट गया था, फिर प्राइस थोड़ा सा साइडवेज हो गया था। एंड इसके पहले ये मोमेंटम हमने यहाँ पे भी देखा हुआ है, जो कि आपको इलेवन थाउजेंड के आसपास था, उसके बाद भी मार्केट साइडवेज हुआ था। और ये मोमेंटम आप कंटिन्यूसली देख सकते हो, बहुत सारी जगह आपको देखने को मिल जाएगा। तो चांसेस यही है कि अब मार्केट जो है वो थोड़ा सा साइडवेज जाना चाहिए, मे भी वापस एक बार twenty three thousand eight hundred test करें या twenty four thousand, twenty five thousand के आसपास टेस्ट करें, और उसके बाद मार्केट थोड़ा सा साइडवेज यहाँ पे जा सकता है। तो फिलहाल में अभी जो एक नियरेस्ट टारगेट है वो है हमारे पास ट्वेंटी फाइव थाउजेंड डॉलर का, जहाँ तक अगर मार्केट जाता है तो वहाँ से भी हमें करेक्शन देखने को मिल सकता है। नहीं तो इस मंथ के एंड तक हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मार्केट में भी यहाँ पे थर्टी थाउजेंड डॉलर को टेस्ट कर सकता है। लेकिन एक चीज़ बता दूँ कि जो रिहेबिशन वाली न्यूज़ थी माउंट गॉक्स की, वो अभी तक यहाँ पे नहीं आई है, अभी सिर्फ उन्होंने कोर्ट के अंदर सबमिशन करा है। तो जब भी वो न्यूज़ आएगी थोड़ा सा इंपैक्ट मार्केट पर हो सकता है, थोड़ा नहीं बड़ा ही हो सकता है, तो उसके लिए भी रेडी रहना। ऐसा ना हो कि बुल मार्केट की खुशी में हम ये भूल जाए कि मार्केट क्रैश भी कर सकता है। बस इतना ही था इसके अंदर। बाकी अगर आप इंडिकेटर्स की बात करते हो इस पॉइंट पे तो मैकडी सुपर बुलिश है, आरएसआई भी सुपर बुलिश चल रहा है। फोर आवर में हालांकि मैं कह सकता हूँ थोड़ा ओवरबॉट जोन के आसपास आ गया है, तो अगर थोड़ा बहुत भी ऊपर जाए तो नाइन्टी टू नाइन्टी फाइव से वापस थोड़ा सा करेक्शन नीचे ले सकता है, यानी कि हमें थोड़ा बहुत प्राइसेस में चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। और वहीं पर अगर वन डे के हिसाब से बात करें तो वन डे में ये प्रॉपरली ब्रेक हुआ है, जिसमें आप देख सकते हो कि डेली के अंदर सेवेंटी सिक्स परसेंट के आसपास तक जो आरएसआई वो पंप हुआ है, जिसके अंदर भी बहुत ज़्यादा रूम है कि वो हंड्रेड परसेंट के आसपास तक भी यहाँ पे जा सकता है, या फिर अगर पिछली हाइट देखें तो लगभग लगभग एट्टी फोर परसेंट के आसपास। वहीं पे अगर बात करते हैं मैकडी के बारे में तो मैकडी में खतरनाक वॉल्यूम आया हुआ है, जो कि इसको आपको ऑब्वियसली बात है कि यहाँ पे बुलिशनेस आपको दिखा रहा है। और इसी तरीके की बुलिशनेस हमें लास्ट टाइम भी यहाँ पे देखने को मिल चुकी है। तो अभी जो मार्केट है वो कहीं ना कहीं ऊपर है, बट यस हमें एक करेक्शन का वेट रहेगा, क्योंकि करेक्शन आएगा तभी हम एंट्री ले पाएंगे, नहीं तो फिर मार्केट अगर इसी तरह ऊपर जा रहा है तो एंट्री लेना बहुत ज़्यादा मुश्किल यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों हम लोग बात करते हैं सीएमई फ्यूचर गैप के बारे में, जो कि फिलहाल के लिए तो सपना ही हो गई है। अभी तो आप इसको भूल ही जाओ कि अभी फिलहाल में है, क्योंकि जब तक मार्केट बीस हज़ार डॉलर के नीचे नहीं आता है तब तक अभी इस गैप्स को फिल करना bitcoin के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल है। और मे भी जैसे मैंने आपको दो सिनेरियो बताया, या तो bitcoin यहाँ पर साइडवेज हो सकता है या फिर मार्केट थोड़ा सा नीचे करेक्शन लेके वापस से ऊपर की तरफ यहाँ पे निकल सकता है। तो इन दोनों सिनेरियो के लिए हमें यहाँ पे तैयार रहना होगा। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करते हैं तो ये है दोस्तों हमारे पास bitcoin की डोमिनेंस, और डोमिनेंस ने दोस्तों आज कमाल कर दिया। अगर आप देखोगे डोमिनेंस को तो डोमिनेंस एकदम हाईएस्ट लेवल के ऊपर चल रही है, जो कि हम लोगों ने कल एक असम्पशन भी लगाया था कि अगर ये असेंडिंग ट्रायंगल की हाइट को लगभग लगभग हम जज करते हैं तो जो डोमिनेंस है, तो जो हमने असम्पशन लगाया था कि जो डोमिनेंस है वो कहीं ना कहीं 66.76 के आसपास जा सकती है, लगभग लगभग उसके पास है। अब इसमें मैंने आपको एक चेतावनी पहले भी दी थी कि ये डोमिनेंस कुछ ना कुछ यहाँ पे गड़बड़ कर सकती है। उसका रीज़न क्या है, क्योंकि अगर आप इस लाइन को थोड़ा सा एडजस्ट करते हो यहाँ पर तो आपको एक ब्रॉडगेज पैटर्न देखने को मिलेगा, जो कि हमें bitcoin में देखने को मिला था जब bitcoin ने लगभग लगभग 9000 के आसपास का जो मार्क था वो ब्रेक करा था। अगर आपको नहीं याद है तो मैं वापस bitcoin के चार्ट पे चलता हूँ। यहाँ पर आपको सॉरी 9000, हाँ 9000 के आसपास ही था। ये वाला आप ब्रॉडगेज पैटर्न ध्यान से समझ सकते हो। लगभग लगभग डोमिनेंस ने भी कुछ इसी तरह का एक ब्रॉडगेज पैटर्न यहाँ पे बनाया हुआ है और ये ब्रॉडगेज पैटर्न एक बुलिश पैटर्न होता है। तो अगर ये चीज़ यहाँ पर होती है कि जो डोमिनेंस है वो 67.50 परसेंट के ऊपर ब्रेक कर जाती है तो ये टाइम होगा bitcoin का, ना कि अल्ट सीजन का। और जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि अगर ये ब्रेक कर पाता है सक्सेसफुली तो डोमिनेंस कहीं ना कहीं 88% के आसपास जा सकती है और ये 88% अल्ट्स को पूरी तरह खत्म कर सकता है। बट ये चीज़ अच्छी है कि अभी भी हम लोग एक रेजिस्टेंस के नीचे हैं और यहाँ से अगर कोई भी रिजेक्शन होता है तो वापस हमें जो अल्ट की कैप है वो वापस रिकवर होते हुए मिल सकती है, जिसके लिए मैं भी एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। और मैं ये चीज़ देख रहा हूँ कि यहाँ पे जो अल्ट सीजन है वो हमें बहुत अच्छा खासा देखने को मिलेगा और ये डोमिनेंस जितना ज़्यादा ऊपर जाके नीचे गिरेगी उतना ही बड़ा अल्ट सीजन हमें देखने को मिलेगा। क्योंकि अगर आपको याद हो तो लास्ट टाइम जब ये डोमिनेंस थी वो लगभग 95 के आसपास थी, जो वहाँ से गिरना स्टार्ट हुई थी तो आप सभी को पता है कि 2017 में क्या खतरनाक अल्ट्स भागे थे। अब ये चीज़ आप वापस यहाँ पे एज्यूम कर सकते हो कि अगर यहाँ से एक बार डोमिनेंस वापस से चली आती है 89, 890% के आसपास और वहाँ से गिर के फिर से करीबन करीबन इसी लेवल पे आ जाती है कि 42 40 के आसपास है, तो अर्ल सीजन कितना बड़ा यहाँ पे हो सकता है। हालांकि अर्ल सीजन का कंफर्मेशन तभी मिलेगा क्योंकि बहुत सारे लोग पूछ रहे थे जब डोमिनेंस गिरना स्टार्ट होगी, जब तक ये नहीं गिर रही है तब तक bitcoin के अंदर ही हमें देखना होगा या फिर जो यूएसडी पेयर वाले अल्ट कॉइन है उनके अंदर हमें ट्रेड करना होगा। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करते हैं तो यह है दोस्तों इथेरियम, जिसका ब्लास्ट यहाँ पे फाइनली स्टार्ट हो गया है, जिसके बारे में हमने कल भी बात करी थी कि जो इथेरियम है वो कहीं ना कहीं एक बुलिश सेंटीमेंट हमें दे रहा है। और इसके टारगेट की बात करें तो लगभग लगभग 792 डॉलर जो कि 800 डॉलर के आसपास है, जिसको मैं बहुत टाइम पहले से आपको बता रहा हूँ कि अगर इथेरियम यहाँ से भागना स्टार्ट करता है तो इसके लिए बहुत ज़्यादा ईजी है कि आराम से 800 से हज़ार डॉलर जा सकता है और आने वाले कुछ महीनों के अंदर ही अपना ऑल टाइम हाई भी ब्रेक कर सकता है। तो इसके ऊपर आपको थोड़ा सा ध्यान देना है। हालांकि जिनकी एंट्री यहाँ पे मिस हो गई उनके लिए यही बोलूँगा कि अगर यहाँ पे कोई डिप आता है लगभग आपको 640 के आसपास का, तो आप यहाँ पे थोड़े सा बाइंग देख सकते हो इस बॉक्स के ऊपर। लेकिन अगर इस बॉक्स के नीचे कोई भी वैल्यू जाती है जो कि सिक्स ट्वेंटी डॉलर है तो कोई भी सेंस नहीं बनेगा, क्योंकि फिर प्राइसेस के अंदर कैप्ट यहाँ पे हो सकते हैं। तो फिलहाल में अगर इस बॉक्स के ऊपर ही प्राइसेस रहती हैं तो हमारे लिए एक अच्छा खासा यहाँ पे रूम रहने वाला है और मार्केट यहाँ पे अच्छा खासा ग्रो करेगा। वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम इसमें भी अच्छा आया है, पिछली बार की वॉल्यूम के हिसाब से ठीक ठाक है, ज़्यादा नहीं है, पर bitcoin में भी ज़्यादा पैसा जा रहा है तो वहाँ पर जो वॉल्यूम है वो ज़्यादा स्पीड से आ रहा है। यहाँ पे अगर इंडिकेटर की बात करें तो मैकडी और आरएसआई दोनों बुलिश हैं। फोर आवर्स के हिसाब से बात करी जाए तो यहाँ पर भी बुलिश है, बट आरएसआई जो है वो लगभग 83 के आसपास है, तो थोड़ा सा कॉशियस हो रहना यहाँ पे। अगर प्राइसेस ज़्यादा नहीं बढ़ते तो प्राइसेस थोड़ा सा करेक्शन लेके फिर बढ़ सकते हैं, उस पर हमें यहाँ पे खास तौर पे ध्यान देना है। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं तो ई एम ए रिबन के अंदर जो ई एम ए रिबन है फिलहाल वो दूर है, तो I think अगर प्राइसेस और बढ़ते तो ई एम ए रिबन को और ऊपर खींच सकता है। वहीं पे अगर वन डे के हिसाब से बात करें तो वन डे इसको बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से सपोर्ट दे रहा है, तो ईजी तरीके से आप इसको भी ट्रेड यहाँ पे कर सकते हो। बाकी मैं वही बोलूँगा कि अभी एकदम से मत घुसो किसी भी कॉइन में, थोड़ा सा वेट कर लो। अगर वो उसका हाई तोड़ने की कोशिश करे then तो फिर हमें जाना ही पड़ेगा, लेकिन अगर एक सस्ता प्राइस भी मिल जाता है तो आपके लिए बेटर है। और जिन लोगों को लॉन्ग टर्म जाना है फिर उनके लिए फ़र्क नहीं पड़ता कि वो कहाँ पर ले रहे हैं, क्योंकि अगर यहाँ से प्राइस में टेन ट्वेंटी परसेंट का करेक्शन भी आता है तो भी उनके लिए इतना ज़्यादा वरी वाली बात यहाँ पे नहीं होगी। नेक्स्ट दोस्तों हमारे पास लाइट कॉइन, जिसने दोस्तों हमारे टारगेट को चीर फाड़ करके ऊपर निकल गया है। हम लोगों का जो लास्ट टारगेट था वो लगभग 94 डॉलर के आसपास था, 93, 94 के, और यहाँ पे जो प्राइसेस है वो टच कर गए हैं 103 डॉलर। यस, यहाँ पे जो लाइट कॉइन है ये भी बहुत ज़्यादा बुलिश है और ये वाला जो पूरा एरिया है आप चाहो तो इसको असेंडिंग ट्रायंगल के फॉर्म में देख सकते हो, जैसे हम इथेरियम में देख रहे थे तो करीबन करीबन जो इसका टारगेट है वो है 122 डॉलर, जो कि मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था कि अगर आ, हम कह सकते हैं कि जो लाइट कॉइन यहाँ पे परफॉर्मेंस देता है तो हम पिछले हाई के आसपास बहुत जल्दी यहाँ पे पहुँच जाएंगे। तो यहाँ पर अभी का जो हाई है वो यहाँ पे ब्रेक हो गया और एक नया हाई स्टैब्लिश हुआ है इस टाइम पे। और अब देखते हैं कि ये वाला जो हाई हमारा वन फोर्टी सिक्स डॉलर का, ये हमें इस मंथ के एंड तक या फिर जनवरी तक देखने को शायद यहाँ पे मिल सकता है। तो फिलहाल में वेट करते हैं कि यहाँ पर अगर कोई भी करेक्शन आए तो हम वापस एलटीसी में घुस सकें। और अगर आपने छोटा वाला फ्लैग यहाँ पे ट्रेड करा होगा तो ऑलरेडी इसके फ्लैग का टारगेट मैंने आपको बता दिया था जो कि 94 डॉलर के आसपास था एंड अभी तो 103 चल रहा है, जो कि एक और अच्छी बात है। इंडिकेटर्स इसके भी पॉजिटिव है। बाकी सारी चीज़ें की अगर बात करें और यहीं पे ई एम ए रिबन की बात करें तो यहाँ पे हमें भी एक अच्छा खासा सपोर्ट देखने को मिल रहा है। तो इंडिकेटर्स ऑलमोस्ट सभी अभी जितने भी कॉइन्स हैं सारे सेम यहाँ पे चल रहे होंगे। नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं तो यह है दोस्तों चेन लिंक जो कि ब्रेक हो गया है। हमारा जो टारगेट था लगभग 14.3 डॉलर से 14.7 का, तो अभी अगर प्राइस की बात करें तो 14.2 डॉलर तक मार्केट हिट कर गया है।
जो कि आप इजीली यहाँ पे देख सकते हो। एंड स्टिल क्योंकि मार्केट अपसाइड चल रहा है तो बस मैं एक छोटा सा जो रेजिस्टेंस है वो 14.5 से लगभग 14.8 के बीच में आने वाला है, तो वहाँ पे थोड़ा सा कॉशियस हम लोग यहाँ पे हो सकते हैं। बाकी इंडिकेटर्स थोड़े से बुलिश हैं, अगर ये हल्का फुल्का करेक्शन लेता है तो वापस से प्राइस एक बार थर्टी पॉइंट थ्री डॉलर के आसपास आ सकते हैं, फिर वहाँ से हम लोग वापस से अप मोमेंटम को ऑब्जर्व कर पाएंगे। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करें तो यह है दोस्तों binance कॉइन, जो कि स्टेप फॉरवर्ड करते हुए पंप हो रहा है। हमारा जो टारगेट था 31.8 डॉलर वहां तक तो भी नहीं पहुंचा है, लेकिन 31.5 डॉलर के आसपास तक मार्केट हिट कर चुका है। तो पॉसिबल सिनेरियो ये है कि मार्केट बहुत ही जल्द वापस से अपने 34 डॉलर के टारगेट को हिट कर सकता है, क्योंकि ये जो असेंडिंग ट्रायंगल है ये स्टिल यहाँ पे वैलिड है। आप इसको थोड़ा अप डाउन कर सकते हो, चाहे तो आप यहाँ से भी अगर इसको लेने की कोशिश करोगे तो ये कुछ इस तरीके से फॉर्म हो जाएगा, थोड़ा सा अप डाउन भी आप इसको बना सकते हो। तो यहाँ पे अब जब भी इसका ब्रेकआउट हमें देखने को मिलेगा अप्रॉक्स 34 डॉलर के बाद में, तो आप इस पूरी हाइट को अगर यहाँ से नापने की कोशिश करोगे तो प्राइजेस यहाँ पे हमें 47,000 डॉलर के सॉरी 47 डॉलर के आसपास यहाँ पे जाते हुए मिल सकते हैं। हालांकि हो सकता है यहाँ पे थोड़ा सा टाइम और बीता है मार्केट और लगभग 27 दिसंबर या 3 जनवरी के आसपास हमें ब्रेकआउट मिले, तो उसके लिए वेट करते हैं और बाकी अगर कुछ चेंजेस होते हैं तो मैं अपडेट आपको कर दूंगा। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करें तो यह है दोस्तों एक्सआरपी, जो कि पंप होने के लिए बिल्कुल तैयार लग रहा है, क्योंकि यहाँ पे बात करें तो इसका जो डाउन ट्रेंड था वो प्रॉपर तरीके से ब्रेक हो चुका है और अगर ये पंप करता है तो पहला टारगेट तो हम अप्रॉक्स 0.75 के आसपास ले सकते हैं। लेकिन दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है दोस्तों हमारा बुल फ्लैग, जो कि यहाँ पर अब इसको प्रॉपरली ब्रेक करता है तो प्राइसेस करीबन करीबन 0.97 या फिर एक डॉलर के आसपास ईजिली यहाँ पे पहुंच सकते हैं। तो फिलहाल में तो हमें कोई दिक्कत नहीं है। बाकी अगर आपको स्टॉप देखना है तो आप लगभग लगभग 0.51 के नीचे स्टॉप देख सकते हो, थोड़ा सा दूर है लेकिन एक सेफ स्टॉप लॉस रहेगा, जिसके नीचे अगर हम लगाते हैं तो यहाँ से जो मार्केट है वो अगर पंप होता है तो हमें एक अच्छा खासा रिटर्न देखने को एक्सआरपी में मिल सकता है। बाकी वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम बड़ा सही आया हुआ है, तो यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हो और इस वाले बॉक्स को चाहो तो आप यहाँ पे रख लो। फिलहाल में तो इसका काम इतना नहीं है, लेकिन यस फिर भी एक अच्छी पोजीशन यहाँ पे बनी हुई है। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करें तो यह है दोस्तों नियो, जिसके बारे में हमने कल बात करी थी कि अगर इसका बुल फ्लैग का टारगेट कंप्लीट हो पाता है तो मार्केट करीबन करीबन हमें 19 डॉलर के आसपास जाते हुए मिल सकता है। फिलहाल में जो प्राइसेस है वो 18.6 डॉलर का टेस्ट कर चुके हैं, तो आप इसके ऊपर ध्यान दे सकते हो। और नियो को थोड़ा सा आप अगर चाहो तो एक्यूमुलेशन के तौर पर भी देख सकते हो, क्योंकि अगर पूरे को मैं रिमूव कर दूँ और यहाँ पर हम आते हैं वापस से, तो आपको एक चीज़ देखने को मिलेगी कि कहीं ना कहीं जो नियो है वो उसी तरीके का फॉर्मेशन कर रहा है जैसा अभी हमें BTC में इस टाइम पे मिला था ब्रेक होने से पहले। और अगर ये पूरा का पूरा बुल फ्लैग यहाँ पे वर्क कर जाता है, हालांकि बेसिकली तो मुझे यहाँ तक लेना चाहिए, तो अगर मैं इसको यहाँ से लेके काउंट भी करूँ तो लगभग लगभग प्राइसेस थर्टी डॉलर के आसपास वापस जा यहाँ पर जा सकते हैं, जो कि इसका प्रीवियस हाई के भी ऊपर रहेगा। तो हमें थोड़ा सा देखना है कि यहाँ पे क्या चीज़ें होती हैं, लेकिन इसका जो मेजर ब्रेकआउट हमें देखने को मिलेगा वो लगभग लगभग रहेगा हमारे पास 19.8 डॉलर के ऊपर। तो तब तक थोड़ा सा वेट करते हैं और जो अभी शॉर्ट टर्म ट्रेड्स हैं उनको यहाँ पे एंजॉय करते हैं।
नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करें तो यह है दोस्तों डॉट टोकन, जिसमें हमारा टारगेट जो था लगभग 5.5 डॉलर का वो यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब नेक्स्ट टारगेट हमारा यहाँ पे 5.9 डॉलर का, प्राइसेस थोड़े से ऊपर है, अगर हल्का फुल्का करेक्शन मिलता है लगभग 5.5 डॉलर तक तो हम वापस यहाँ पे टारगेट लेके चल सकते हैं, जो कि हमें 6 डॉलर के आसपास तक हाईएस्ट यहाँ पे अभी पहुंचा सकते हैं एक शॉर्ट टर्म पीरियड में। बाकी अगर लॉन्ग टर्म बात करें तो इसका जो हाई है 6.8 डॉलर वो हिट हो जाएगा, क्योंकि मार्केट यहाँ पे अप साइड में जाना स्टार्ट कर दिया है। और एक चीज इंपॉर्टेंट चीज़ आप देखोगे तो यहाँ पे एक बहुत बड़ा एक डॉट के लिए रेजिस्टेंस लेवल है, जो कि बेसिकली ब्रेक होगा सिक्स डॉलर पे। और अगर ये ब्रेक होता है तो आपको ये जो कप का साइज यहाँ पे देखने को मिल रहा है इस वाले पोर्शन के अंदर यहाँ तक, तो इसका ब्रेकआउट के बाद से जो टारगेट रहेगा वो लगभग लगभग 8.5 डॉलर के आसपास यहाँ पे रह सकता है। बट मार्केट इसके ऊपर आना बहुत ज़रूरी है 6 डॉलर के, और कुछ टाइम तक वहाँ पे रुकना चाहिए। तो फिलहाल में अभी हम यही एज्यूम करते हैं कि जो मार्केट है वो यहाँ पे आके हल्का फुल्का रिजेक्ट अगर होता है तो वापस 5.5 के आसपास आ सकता है, और अगर वहाँ से फिर रैली आती है तो उसमें हम लोग एट डॉलर को चेस कर सकते हैं, जिसमें पहला टारगेट लगभग six point seven, six point eight dollar यहाँ पे रहने वाला है। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे बात करें तो यह है दोस्तों bitcoin कैश, जिसने हमारे दोनों टारगेट कंप्लीट कर दिए हैं। फिलहाल में इसमें अभी कोई एंट्री नहीं मिल रही है, लेकिन हाँ अगर प्राइसेस इसके ऊपर आके स्टेबल हो पाते हैं 324, 320 डॉलर के, देन हम टारगेट ले सकते हैं अराउंड 364 डॉलर के आसपास में। बाकी ये बहुत टाइम से एक्यूमुलेट हो रहा है, तो मे बी शायद अगर यहाँ से एक पुश आता है बी सी एच के अंदर, तो मैं इस पूरे के पूरे जो साइडवे थे इसकी हाइट को अगर काउंट करूँ तो लगभग प्राइसेस 480 डॉलर के आसपास मार्केट में यहाँ पे जा सकते हैं, या फिर इवन that जो इसका लास्ट हाई था 499 यानी कि 500 डॉलर को भी टेस्ट कर सकते हैं। तो बाकी अपडेट्स मैं आपको रेगुलर वीडियोस में दे दूंगा, पर फिलहाल में अगर यहाँ पे हमें मार्केट थोड़ा स्टेबल या फिर थोड़ा साइडवेज मिलता है तो एक अच्छी बात है, एक अच्छी एंट्री मिल सकती है। और अभी के लिए तो मार्केट थोड़ा सा बुलिश है, तो मार्केट इसका जो हाई है लगभग 371 उसको टेस्ट करने के लिए यहाँ पे जा सकता है। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करें तो यह है दोस्तों बैंड टोकन, जिसके लिए मैंने कल आपको नहीं बताया था। तो आज फाइनली हमें यहाँ पे ब्रेक देखने को मिल गया है, क्योंकि ये जो चैनल था कहीं ना कहीं कल टेस्ट हो रहा था, तो आज ये पूरी तरीके से फेल हो गया और प्राइस जो है उसके ऊपर यहाँ पे ट्रेड कर रहा है। तो अभी के लिए आप target seven dollar, seven point eight dollar के आसपास मान सकते हो। और एक बार अगर seven point eight dollar break होता है, क्योंकि इस पूरे को मैं रिमूव कर देता हूँ, तो आपको यहाँ पे एक चीज़ देखने को मिलेगी कि कहीं ना कहीं यहाँ पे हमें एक हेड एंड शोल्डर देखने को मिला है। मैं इसको यहाँ से ड्रॉ करता हूँ, ये शोल्डर, ये हेड और ये शोल्डर है। प्लस इसके साथ अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको एक असेंडिंग ट्रायंगल सा भी बनता हुआ मिल जाएगा। और अगर ये सारी चीज़ें मिक्सअप होती हैं तो सबसे पहले अगर असेंडिंग ट्रायंगल की हाइट की बात करें, जब हमारा प्राइस लगभग ब्रेक कर सकता है यहाँ पे 7.6 डॉलर, तो प्राइसेस 10 डॉलर तक हिट कर सकते हैं। और इसी के साथ अगर पूरा हेड एंड शोल्डर की हाइट यहाँ पे ट्रेड होती है मार्केट के अंदर और यहाँ से ब्रेकआउट आता है तो लगभग प्राइसेस 11.6 डॉलर तक यहाँ पे जा सकते हैं। तो इसके ऊपर आप थोड़ा सा वेट करके देख सकते हो, क्योंकि प्राइसेस को ब्रेक होने में भी टाइम है, लगभग मैं भी शायद दिसंबर के एंड वीक में यहाँ पे हो जाए। बट यस, अभी जो शॉर्ट ट्रेड्स हैं वो आप इंजॉय यहाँ पे कर पाएंगे।
नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करते हैं तो यह है दोस्तों आडा, जो कि फाइनली यहाँ पे बाउंस करने के बाद ऊपर की तरफ निकल गया है। इसको मैं यहाँ पे रिमूव कर देता हूँ और यहाँ से हम एक सिंपल सी चीज़ देखें तो ये भी bitcoin जैसा ही फॉर्मेशन लग रहा है। आपको याद होगा bitcoin ने पहले एक डिप लगाया, फिर दूसरा लगाया और फिर तीसरे को टच करके वो सुपर रैली की तरह निकला है। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखो कि इसमें भी बहुत हद तक वैसे ही चांसेस बन रहे हैं। ये अगर अभी यहाँ पे आडा 0.17800 का लेवल पार कर जाता है तो सबसे पहले तो अगर हम इस ट्रायंगल की सॉरी असेंडिंग ट्रायंगल की हाइट के हिसाब से बात करी जाए तो यहाँ पे जो प्राइसेस हैं उसको ये ले जा सकता है लगभग लगभग 0.24 तक। और अगर ये bitcoin के जैसे शार्प मूव देता है, क्योंकि हम सभी को पता है कि आडा कहीं ना कहीं बुल फेज के अंदर चल ही रहा है और बहुत टाइम से यहाँ पे रुक गया था एक साइड वेज के कंसोलिडेशन के अंदर, तो आडा के लिए जो नेक्स्ट टारगेट होगा वो 0.38 के आसपास हम लोग लेके यहाँ पे चल सकते हैं। हालांकि आडा के ऊपर मैंने वीडियो एक सेपरेट ही बनाई थी, उसको आप जाके चेकआउट कर सकते हो। कुछ महीने हो गए तो आपको सर्च थोड़ा सा वीडियो पे यहाँ पे करना पड़ेगा। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे बात करी जाए तो बेसिकली हमारे सारे कॉइन खत्म हो गए। टोटल मार्केट कैप के ऊपर आते हैं तो टोटल मार्केट कैप ने फिलहाल यहाँ पे ब्रेक कर दिया बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से। तो मैं इसको यहाँ पे रिमूव कर देता हूँ इस वाले पोर्शन को, और ये वाली लाइन को भी अब रिमूव कर देते हैं क्योंकि ये चैनल जो था ये फिलहाल में यहाँ पे खत्म हो चुका है। तो फिलहाल के हिसाब से अगर शॉर्ट टर्म में बात करें तो अभी जो मार्केट कैप है वो हमारा 867 बिलियन डॉलर के आसपास यहाँ पे जाने की उम्मीद है कि वहाँ तक मार्केट जा सकता है। अब अब बट ये है कि एकदम से तो नहीं जाएगा, थोड़ा सा हिलता फुलता जाएगा। जैसे आप यहाँ पे देखोगे तो मार्केट थोड़ा रुका फिर गया, थोड़ा रुका फिर गया, इसी तरीके से मार्केट यहाँ पे थोड़ा रुकेगा या थोड़ा गिरेगा और फिर यहाँ पे जाएगा। तो अगर ये 865 बिलियन के आसपास जाता है तो BTC आपको आराम से तीस हज़ार के आसपास देखने को मिल सकता है। एंड इसके बाद जो हमारा टारगेट है वो है 1.1 ट्रिलियन डॉलर का, जहाँ पे कि मार्केट जाता है तो लगभग लगभग पचास हज़ार डॉलर या पचपन हज़ार डॉलर मार्केट यहाँ पे जा सकता है। एंड मार्केट की अगर बात करें तो मार्केट का भी ऑल टाइम हाई नहीं लगा है। मार्केट कैप की मैं बात कर रहा हूँ, इसका all time high last time था 782 बिलियन डॉलर का। और अगर ये चीज़ ब्रेक होती है तो जो आपको bitcoin में धमाका देखने को मिला है वो चीज़ यहाँ पे भी मिल सकती है। और bitcoin तो फिर आप जानते हो कि उस हिसाब से प्राइसेस क्या यहाँ पे बढ़ सकते हैं। तो अगर यहाँ पे थोड़ा सा डिप करता है तो 576 बिलियन डॉलर एक बहुत ही अच्छा सपोर्ट है। एंड अभी के लिए यहाँ पे दो टारगेट्स होंगे, 786 बिलियन और उसके बाद होगा 867 बिलियन के आसपास का। वहीं पे अगर टोटल मार्केट कैप 2 की बात किया तो टोटल मार्केट कैप 2 के अंदर भी ब्लास्ट हुआ था, जो कि मैंने आपको बताया था। तो अभी शॉर्ट में टारगेट हमारे पास 290 डॉलर के आसपास का है, या आप 300 डॉलर यहाँ पे पकड़ सकते हो। एंड इसके लिए हम लोग वेट करते हैं कि क्या होता है, क्योंकि जब यहाँ से मार्केट इसके ऑल टाइम हाई को टेस्ट करने जाएगा जो कि 500 बिलियन के आसपास है, तो अल्ट सीजन खतरनाक आपको देखने को मिलने वाला है। अब ये देखना होगा कि क्या bitcoin के साथ अल्ट चलेंगे या फिर अलग से चलेंगे, वो हमें सारी चीज़ यहाँ पे पता पड़ जाएंगी। बट अभी के लिए शॉर्ट टर्म में हम 253 से 300 बिलियन डॉलर के बीच में एक एरिया मार्क कर रखें। अगर इसमें प्राइस आता है तो मे बी शायद थोड़ा सा पे करेक्शन हो, तो उस टाइम पे bitcoin पंप करें और bitcoin के फिर डंप के बाद अल्ट यहाँ पे पंप कर सकते हैं। लेकिन जो भी चीज़ें होंगी मैं आपको डेली वीडियोस में अपडेट यहाँ पे कर दूंगा। तो बस दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही है। अब चलते हैं सीधे अपनी न्यूज़ पे। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे न्यूज़ आ रही है बिटवाइज 10 की तरफ से। बिटवाइज 10 बेसिकली एक क्रिप्टो इंडेक्स है जहां पे कि 369% के प्रीमियम के ऊपर यहाँ पे चीज़ें बिक रही हैं, यानी कि 369% किसको बोलते हैं, बहुत ज़्यादा परसेंटेज होता है ये, क्योंकि जो क्रिप्टो फंड मैनेजर है बिटवाइज एसेट मैनेजमेंट, वो उन्होंने यहाँ पे बताया कि जो क्रिप्टो फंड इंडेक्स उनका टेन, जो उनके दस क्रिप्टो फंड्स हैं जिसमें उनका bitcoin, इथेरियम और, और भी कुछ फंड्स हैं यहाँ पर, तो वहाँ पे 369% हायर वैल्यू पे बिक रहे हैं, मतलब बहुत ज़्यादा गजब बात है। और इसको सिर्फ इतना ही नहीं, ब्लूमबर्ग ने तक इस खबर को यहाँ पे पूरा के पूरा नोट डाउन करा है। आप देख सकते हो ब्लूमबर्ग की साइट है, और यहाँ पे आप अगर इस वाली इमेज को देखते हो तो आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे जो कर्व्स हैं ये बहुत ज़्यादा प्रीमियम चार्जेस करें, और इतने ज़्यादा प्रीमियम हम लोग तो खरीदते नहीं हैं, तो इसको कौन खरीदता है? इंस्टीट्यूशंस। यस, इंस्टीट्यूशन अभी भी इनको इस प्रीमियम प्राइसेस पे खरीद रहे हैं। तो आप समझ सकते हो कि कितनी बड़ी बात है, प्रीमियम पे कोई चीज़ चल रही है यहाँ पर। अगली दोस्तों पे खबर आ रही है एस टू एफ मॉडल की तरफ से। एस टू एफ मॉडल दोस्तों बिल्कुल सही से यहाँ पे काम कर रहा है। जो उसकी प्राइस पुटिंग है वन लाख डॉलर की bitcoin के लिए, वो एकदम राइट ट्रैक के ऊपर है। फिलहाल में हम एस टू एफ की ना भी बात करें तो यहाँ पर एक और चलिए एस टू एफ में की बात करते हैं तो एस टू एफ में बेसिकली प्लान बी ने ये चीज़ हमें शेयर करी है, जहाँ पे कि एक्चुअली उन्होंने टोटल तीन साइकिल्स दिखाई है। पहली साइकिल है जो कि हमें लास्ट टाइम देखने को मिली थी जब bitcoin जीरो से वन थाउजेंड डॉलर गया था। सेकंड साइकिल है जहाँ पे वन थाउजेंड डॉलर से ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर गया था। और ये जो आपको रेड कलर का यहाँ पे मार्क देखने को मिल रहा है ये बेसिकली अभी की करंट साइकिल है जो कि यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है। और इसका टॉप भी मे भी लगभग अगर हम इसके हिसाब से देखें तो हमें टॉप इक्कीस बाईस के आसपास देखने को यहाँ पे मिल सकता है। आई थिंक ये थोड़ा मंथ की हालविंग है तो वो हम थोड़ा सा चेक कर लेंगे, लेकिन यहाँ पे आपको सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। तो जो स्टॉक टू फ्लो मॉडल है उसके हिसाब से बिल्कुल सही चीज़ें यहाँ पे चल रही हैं। और अगर यहाँ पे बात करें तो मार्केट का जो डायरेक्शन है वो एकदम परफेक्ट है, जो कि हंड्रेड के के लिए यहाँ पर उसके ऑन ट्रैक पे चल रहा है। अगली दोस्तों यहाँ पे खबर आ रही है bitcoin की प्राइस से रिलेटेड, और bitcoin का प्राइस ट्वेंटी थ्री थाउजेंड डॉलर यहाँ पे हिट कर चुका है। अब यहाँ पे जो एनालिसिस्ट है वहाँ पे फिफ्टी फाइव के का नेक्स्ट लैंडमार्क बता रहे हैं, जो कि पचास पचपन हज़ार के आसपास आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि रॉबर्ट कियोसाकी ने भी आपको कल यहाँ पे बताया था। यहाँ पे अगर बात करें तो दोस्तों एक एक और एनालिस्ट है, उनका नाम है विली वू, जिन्होंने अपने कुछ मॉडल्स यहाँ पे शेयर करें। सबसे पहले ये वाला मॉडल है, इसके ऊपर आई थिंक मैंने एक सेपरेट वीडियो पहले भी बनाई थी, आप उसको चेक जाके कर लेना, आ, या तो फिर मैं आई बटन में ऊपर दे दूंगा। तो यहाँ पे आपको ये जो ऊपर डॉटेड लाइन दिख रही है ना, ये एक्चुअल में वो लेवल है जहाँ पे कि आ, हमारा जो प्राइस होता है वो जाके टकराता है जब भी उसका पीक टाइम यहाँ पे लगता है। अगर आप लास्ट टाइम भी देखो तो पहला जो पीक था वो लगभग यहाँ पे I think thirty two dollar के आसपास लगा होगा, उसके बाद ये वन थाउजेंड डॉलर के आसपास लगा था, उसके बाद फिर ये ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर के आसपास है। एंड इसके बाद अब जो टॉप है उसमें इन्होंने बताया कि अभी के हिसाब से जहाँ पे हमें ब्रेकआउट देखने को मिला है ऑल टाइम हाई का, प्रीवियस ऑल टाइम हाई का, वो लगभग लगभग एक लाख डॉलर के नियरेस्ट नियरेस्ट आ रहा है। और इन्होंने इसकी सेकंड जूम इमेज भी यहाँ पे डाली है कि यहाँ पे आप देखोगे तो लगभग एक लाख डॉलर के आसपास है, लेकिन प्राइसेस क्योंकि इसके ऊपर जाते हैं, अगर आप ये थोड़ा प्रीवियस वाली इमेज में जूम करके देखो तो जहाँ पे भी डॉट होता है उसके बाद से जो प्राइस है वो इस तरह कर्व हो जाता है ऊपर की तरफ, और कर्व होने के बाद जाके वो अपना ऑल टाइम हाई हिट करता है। तो अगर वो चीज़ इस बार भी हमें देखने को मिलती है तो प्राइसेस करीबन करीबन दो से तीन लाख डॉलर के बीच में कहीं पे भी जा सकते हैं। हालांकि इनका यही कहना है कि यहाँ पे जो प्राइसेस हैं वो कुछ भी यहाँ पे हो सकते हैं, और मैक्स टू मैक्स जो प्राइसेस हैं अगर इसके अंदर बात करी जाए तो वो हमें देखने को मिल सकते हैं लगभग लगभग एक लाख से पाँच लाख डॉलर के बीच में। अब हो सकता है बहुत सारे लोगों के लिए ये थोड़ी अजीब सी बात हो या हो सकता है, लेकिन देखते हैं कि क्या होता है। बाकी अभी के लिए जो मार्किंग ये करके दे रहे हैं वो है फिफ्टी फाइव थाउजेंड डॉलर की, जो कि यहाँ पे टेन परसेंट होता है होगा टोटल गोल्ड मार्केट कैप का। और अगर हमारे bitcoin का मार्केट कैप इस वाली बुल साइकिल के अंदर लगभग लगभग चार ट्रिलियन के आसपास भी पहुंचा तो इतनी कोई अचंभे वाली बात नहीं होगी, क्योंकि वो गोल्ड का फिफ्टी परसेंट के आसपास यहाँ पे जा सकता है। अगली दोस्तों पे खबर आ रही है वेनेजुएला की तरफ से। वेनेजुएला दोस्तों पे जो वोटिंग कर रहा है वो कर रहा है ब्लॉकचेन पे, जिस केस के लिए ब्लॉकचेन को डिजाइन करा गया था। फाइनली यहाँ पे ब्लॉकचेन का कुछ जो यूटिलाइजेशन है वो किसी किसी कंट्री में स्टार्ट हो गया है। और यहाँ पे जो अनऑफिशियल एंटी मदुरो रेफरम है वो भी यहाँ पे चल रही है। हालांकि इस पे मैंने एक सेपरेट वीडियो बना के आपको बताया था कि किस तरह जो मदुरो है वो और यहाँ पे जो इनके जुआन ग्वार्डन है उनके बीच में पे लड़ाई चल रही है, और जो यूएस है वो जुआन ग्वार्डन को वहाँ पे प्रेसिडेंट बनाना चाहता है ऑफिशियली, क्योंकि मदुरो ने कब्जा कर रखा है, वो उनको पैसे भेजने नहीं दे रहा था। तो लास्ट में उन्होंने यूएसडीसी की हेल्प ली थी पैसे भेजने के लिए। वैसे यहाँ पे अब जो है इन्होंने वॉक्स करके एक जो एप्लीकेशन है इसकी हेल्प ली है, जहाँ पे कि यूएस बेस ये पावर प्लेटफॉर्म है जो कि डेमोक्रेटिक रिलेटेड पर्पस यानी कि इनकी वोटिंग के यहाँ पे काम आता है, और सिक्स पॉइंट फाइव मिलियन वेनेजुएलन्स ने इसके ऊपर यहाँ पर वोटिंग करी है। तो एक अच्छी बात है। अब देखते हैं कि इंडिया में जो ब्लॉकचेन इसका सिस्टम कब तक आता है और कब तक वोटिंग ब्लॉकचेन यानी कि अपने मोबाइल से हम लोग यहाँ पे कर पाएंगे। अगली दोस्तों यहाँ पे खबर आ रही है कनाडा की तरफ से। कनाडा का दोस्तों जो सबसे बड़ा एक्सचेंज है जो कि है the Toronto stock exchange, उसके ऊपर दोस्तों यहाँ पे जो फंड है वो लिस्ट हो गया है। एंड इस फंड का नाम है यहाँ पे सी आई ग्लोबल एसेट मैनेजमेंट, जिन्होंने जो फंड यहाँ पे लिया था वो लिया था यहाँ पे C I Galaxy bitcoin fund, जिसको यहाँ पे लिस्ट कर दिया गया, और ये 72 मिलियन इन्होंने रेस करे थे इसके अंदर। एंड ये जो एक्सचेंज है दोस्तों इसके ऊपर आप दो तरीके से ट्रेडिंग कर सकते हो, जो कि आप यूएस डॉलर कैनेडियन डॉलर दोनों से यहाँ पे कर पाएंगे। और इन्होंने यहाँ पे प्रॉपरली bitcoin खरीदे हैं तो इनके जो bitcoin है वो यहाँ पे कोल्ड स्टोरेज के अंदर रहने वाले हैं। और आप समझ सकते हो कि टोरंटो का जो स्टॉक एक्सचेंज है वो पूरे कनाडा को सर्व करता है एज अ यहाँ पे ट्रीटी, और यहाँ पे जो चीज़ है वो bitcoin वहाँ पे ट्रेड हो रहा है, तो सभी लोग आराम से वहाँ पे करने वाले हैं। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे जो खबर आ रही है दोस्तों आज की आखिरी खबर है, और ये दोस्तों आ रही है सीएमई की तरफ से, जो कि मैं पहले भी कवर कर चुका हूँ, लेकिन यहाँ पे जो अपडेटेड है वो ये है कि इनका जो रेगुलेशन अप्रूवल है वो अभी पेंडिंग है, जो कि मे बी हमें फरवरी तक देखने को मिल सकता है। यानी कि जो सीएमई का चार्ट है जो इथेरियम यहाँ पे लिस्ट होने वाला है वो हमें फरवरी के मंथ में यहाँ पे देखने को मिल सकता है। सो I hope दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद तो प्लीज वीडियो को लाइक करेगा, दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो डिसलाइक करेगा। चैनल पर दोस्तों फर्स्ट टाइम आए तो दोस्तों सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। साइड में दिख रही नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल के ऊपर क्लिक करें ताकि आप मेरे आने वाली सभी वीडियो को नोटिफिकेशन प्रॉपर टाइम पे पा सके। तो मैं मिलता हूं आपसे अगले कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए have a great day and bye bye.